नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे देसी गुलाब को कटिंग से इजीली कैसे ग्रो करें। जी हाँ फ्रेंड्स, ये जो आप मेरे हाथों में देसी गुलाब की कटिंग का जो गट्ठर देख पा रहे हैं, इस गट्ठर में से कटिंग्स में नए नए सूट्स निकल आए हैं और इसमें अंकुरण स्टार्ट हो गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये हमने जो है अंकुरण पाँच दिन में ले लिया है और इसमें जो है पाँच दिन में नए नए सूट्स निकल आए हैं, अंकुरण स्टार्ट हो गया है। ये कैसे हुआ है आइए इस वीडियो में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको देसी गुलाब की एक लंबी हेल्दी सेमी हार्डवुड ब्रांच लेनी है, वो भी तीन महीने पुरानी। तो हमने यहाँ पर गुलाब की तीन कटिंग्स ली हुई हैं, ये देखिए। और उसके बाद आपको एक कटर लेना है और उस कटर की मदद से आपको गुलाब की कटिंग को 45 डिग्री के एंगल पर कट कर लेना है। इस तरीके से आपको जो है कटिंग तैयार कर लेनी है। चलिए जल्दी से हम तीनों ही कटिंग्स को अच्छे से कट किए लेते हैं। तो इस तरीके से हमने जो है सभी गुलाब की कटिंग्स को अच्छे से कट कर लिया है। गुलाब की कटिंग कम से कम छः इंच होनी चाहिए, तो हमने यहाँ पर कम से कम दस कटिंग लेनी है। जब भी आप गुलाब की कटिंग लगाएं तो एक दो कटिंग ना लगाएं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है सभी गुलाब की कटिंग्स ग्रो हों, उनमें से कुछ कटिंग सूख भी जाती हैं। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा गुलाब की कटिंग लगाने की कोशिश करें। और उसके बाद आपको एक रस्सी लेनी है और इस तरीके से आपको एक उसका गट्ठर बना देना है गुलाब की कटिंग का। ये देखिए, हमने यहाँ पर जो है गुलाब की कटिंग का एक गट्ठर बना दिया है और रस्सी से हमने उसे अच्छे से बांध दिया है। इस तरीके से आपको जो है गुलाब की कटिंग के जो गट्ठर है उसे अच्छे से बांध देना है। और उसके बाद आपको एक प्लास्टिक का डब्बा लेना है। अगर आपके पास गमला है या फिर कोई बाल्टी है तो वो भी ले सकते हैं। और उसके बाद आपको लेनी है प्योर डिकम्पोस्ट गोबर खाद। सबसे पहले आप पॉट के नीचे निचली सतह पर जो है गोबर खाद बिछा देंगे, कम से कम दो एम एम मोटी। हमने यहाँ पर जो है दो एम एम मोटी जो है गोबर खाद नीचे बिछा दी है। और उसके बाद आप गुलाब की कटिंग का जो गट्ठर है वो गट्ठर लेंगे और उस पॉट में आप गुलाब की कटिंग के गट्ठर को रख देंगे और ऊपर से आप उसमें गोबर खाद डाल देंगे। गोबर खाद से आपको जो लकड़ी का गट्ठर है उसे आप अच्छे से कवर कर देंगे, ढक देंगे। चलिए इस तरीके से आपको जो है दबा दबा करके गोबर खाद भर देनी है, इसमें कहीं पर भी पोल न रहने पाए। तो इस तरीके से आप गोबर खाद भर देंगे।
तो हमने यहाँ पर जो है पॉट में गोबर खाद अच्छे से भर दी है। आप जो कोई भी पॉट यूज़ कर रहे हैं उस पॉट में आप दबा दबा करके गोबर खाद भरिए और इस तरीके से आपको उसे ढक देना है। उसके बाद आप थोड़ा सा पानी डाल दीजिए जिसमें उसमें पर्याप्त मात्रा में नमी बनी रहे। चलिए कुछ दिन का वेट करते हैं। फ्रेंड्स, ये पाँच दिन बाद की शूटिंग है और इस डब्बे में से हम देसी गुलाब की कटिंग के गट्ठर को निकाल करके देख ही लेते हैं। तो एक आपको पॉट लेना है और उस पॉट में आपको जो है गोबर खाद को अच्छे से इस तरीके से निकाल देना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये रहा हमारा वो देसी गुलाब की कटिंग का गट्ठर और इसमें देखिए नए नए सूट्स निकल आए हैं, अंकुरण स्टार्ट हो गया है। आप देख ही पा रहे होंगे सफ़ेद सफ़ेद सा ये। चलिए अब मैं आपको इसे धो करके भी दिखाई देता हूँ पानी से। ये रहा हमारा देसी गुलाब की कटिंग का गट्ठर और इस तरीके से आपको पानी से धोना है। और आप साफ साफ देख ही पा रहे होंगे इसमें जो है नए नए सूट्स निकल आए हैं, अंकुरण स्टार्ट हो गया है। इस तरीके से आप गोबर खाद में देसी गुलाब की कटिंग को पाँच दिन में ही ग्रो कर पाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से आप जो है बड़ी आसानी से देसी गुलाब को कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको देसी गुलाब की कटिंग को जो है पॉट्स में भी लगा करके दिखाई देता हूँ। फ्रेंड्स, ये है हमारा देसी गुलाब की कटिंग का गट्ठर और अब हम जो है कैंची की मदद से इस रस्सी को काट देंगे और ये देखिए हमारी सभी गुलाब की कटिंग जो है अलग हो गई है। अब हम जो है पॉट लेंगे। इस पॉट में हमने मिट्टी पहले से ही भरी हुई है। सत्तर प्रतिशत हमने अपने बगीचे की मिट्टी ली है और तीस प्रतिशत हमने गोबर खाद ली है। दोनों को आपस में अच्छे से मिक्स करके हमने पॉट में भर दी है। और उसके बाद आपको एक लकड़ी लेनी है और उस लकड़ी की मदद से आपको पॉट में कम से कम दस होल बना देने हैं। हमने यहाँ पर देखिए होल बना लिए हैं अच्छे से। अब हम अपने गुलाब की कटिंग लेंगे और इस तरीके से आपको सभी गुलाब की कटिंग इस पॉट में अच्छे से लगा देनी है। इस तरीके से आपको जो है सभी गुलाब की कटिंग लगानी है। गुलाब की कटिंग को आपको कम से कम जो है आधा पार्ट जो है मिट्टी में दबाना है, आधा पार्ट आपको ऊपर रखना है। तो इस प्रकार आपको सभी देसी गुलाब की कटिंग्स को अच्छे से लगा देना है। तो हमने यहाँ पर सभी देसी गुलाब की कटिंग जो है अच्छे से लगा दी है। अब आप जो है मिट्टी को अच्छे से दबा देंगे। इस तरीके से आप जो है गुलाब की कटिंग के चारों ओर मिट्टी को दबा देंगे, जिससे कटिंग्स में कहीं पर भी पोल न रहने पाए। चलिए अब हम इसमें अच्छे से वाटरिंग किए देते हैं। वाटरिंग पहली बार में आपको भरपूर करनी है, तो इस तरीके से आपको वाटरिंग कर देनी है। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को एक बार लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। Thank you.